हरियाणा के परिवहन मंत्री Anil Vij एक्शन में दिखाई दे रहे हैं। वे सरकारी बसों के मनमाने तरीके से प्राइवेट ढाबों पर खड़े होने को लेकर खासे नाराज हैं। उन्होंने इस संबंध में परिवहन विभाग की बैठक के बाद कई आदेश जारी किए हैं। इसके साथ ही निजी बसों को लेकर भी आदेश जारी किए हैं। Anil Vij ने बैठक के बाद कहा कि हरियाणा में कोई भी वाहन बिना नंबर के नहीं चलेगा, साथ ही कोई भी सरकारी बस प्राइवेट ढाबे पर खड़ी नहीं होगी। Anil Vij ने कहा कि सभी जीएम को इसकी रेगुलर चेकिंग करनी होगी, साथ ही उनके बिना परमिट के चलने वाली बसों को रोकने के लिए भी कहा है। इसके साथ ही उन्होंने बसों के आने जाने के टाइम के लिए डिजिटल ऐप बनाने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिए, ताकि आम लोगों और विभाग के अधिकारी भी देख सकें कि बस कहाँ है। यही नियम प्राइवेट बसों पर भी लागू होगा। जीपीएस लगने के बाद लोगों को परेशानी नहीं आएगी। इसके अलावा Anil Vij ने कहा कि हरियाणा के बस स्टैंडों पर जल्द ही IRCTC से बेहतर क्वालिटी का खाना मुसाफिरों को मिलेगा। इसके साथ ही उन्होंने आदेश दिए हैं कि हरियाणा के जितने भी बस स्टैंड हैं जिनकी मेंटेनेंस होनी है तुरंत करवाई जाए। Food safety team bus stand पर बिकने वाले सामानों की रेगुलर चेकिंग करे और उसकी जानकारी भी दे। साथ ही सड़क हादसों को रोकने के लिए ब्लैक स्पॉट आइडेंटिफाई किया जाए और उन्हें ठीक किया जाए। Anil Vij ने Road Safety डिपार्टमेंट की मीटिंग बुलाने को भी कहा है। Anil Vij ने कहा कि किसी भी कर्मचारी की प्रमोशन ड्यू है तो उसे फौरन दे दे। साथ ही उन्होंने गाड़ियों की फिटनेस चेक करने के लिए लेटेस्ट इक्विपमेंट खरीदने को भी कहा है।